Morning friends, welcome to my YouTube channel A to Z classes by Gaurav sir. Last lecture में हमने देखा था, क्या देखा था? Problem of human settlement in developing countries. Means developing countries में ह्यूमन सेटलमेंट का दिक्कत हो, चाहे आइदर रूरल और अर्बन हो। अच्छा याद करो, जब रूरल सेटलमेंट देख रहे थे तो हम लोग देख चुके थे प्रॉब्लम ऑफ रूरल सेटलमेंट। तो रूरल की अलग अलग दिक्कतें थी, अब समझ भी सकते हो गांव लेवल की दिक्कतें अलग अलग होती है। कच्चा मकान है, कच्चा रोड है, कनेक्टिविटी साल में छः महीना गायब ही हो जाएगा, लाइट नहीं है। अच्छा अर्बन, तो अब अर्बन पढ़ रहे थे तो टॉपिक क्या है? Problems of urban settlements. Urban settlement में अलग अलग प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है और आप ये भी टॉपिक डिस्कशन वाली, आप भी बहुत चीज़ सोच सकते हो। तो भाई पहला तो लोग आते क्यों हैं? तो लोग आते हैं पहला तो एम्प्लॉयमेंट के लिए और दूसरी डिफरेंट डिफरेंट सर्विसेज। जैसे मान लो कहीं एजुकेशन फैसिलिटी ठीक नहीं है तो जैसे हम लोग आ जाते हैं माइग्रेट करके दूसरे जगह, तो टाउन में दूसरे जगह आएंगे ना, कहीं कोई आगे मान लो कि कुछ दिनों के लिए चेकअप करवाना, इलाज करवाने आ गए, तो पहले तो लोग आते हैं जॉब के चक्कर में। तो जॉब के चक्कर में आते हैं तो पहले इशूज क्या हो जाएगा, तो देखना क्या हो जाएगा, एक ही मकान में दस दस मान लो लेबर लोग रहेंगे, तो पहली इशू क्या हो जाएगा अर्बन में, shortage of houses, shortage of houses. अब होगा ना भाई, कहाँ से मान लो कोई छोटा सा टाउन है, उसकी कुछ कैरिंग कैपेसिटी हो गया और अचानक वहाँ से पचास हज़ार लेबर आ गए, या और भी सर्विस, केवल लेबर नहीं बाकी सर्विसेज वाले भी, तो क्या हो जाएगा, शॉर्टेज ऑफ हाउसेज वहाँ रहेगा। दूसरी एक कंसेप्ट है, अजीब सा लगेगा सुन करके, क्या? वर्टिकल एक्सपेंशन। सर ये क्या होता है वर्टिकल एक्सपेंशन? अब देखो vertical expansion of town, horizontal expansion of town, मान लो ये टाउन था तो बढ़ गया, इधर भी बढ़ा इधर भी बढ़ा, तो ये क्या हो जाएगा, हॉरिजॉन्टल एक्सपेंशन हुआ। बता चुका हूँ, उस हर एक टाउन देखना कि बगल वाले बाजार में आकर के ऑलमोस्ट मिल जाता है। हॉरिज वर्टिकल एक्सपेंशन मतलब कि बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स मान लो बनना शुरू हो जाए, तो मान लो हॉरिजॉन्टली तो नहीं बढ़ा लेकिन वर्टिकली बढ़ रहा है। सर ये भी समस्या, बिल्कुल समस्या नहीं है इसमें। तो देखना कि बहुत सारे लोग को तो धूप देखे हुए महीनों हो जाएगा, धूप मिलता ही नहीं, छोटा छोटा फ्लैट में लोग पड़े हुए हैं, है ना समस्या। कभी कभी देखना कि इलीगल उसी में मान लो छोटा सा भी अर्थक्वेक आए, अभी तो दो तीन दिन पहले लखनऊ में एक मकान गिर गया, तो भाई समस्या तो है। उसी में समाजवादी पार्टी के स्पोक्स पर्सन के फैमिली भी की भी डेथ हो गई। तो वर्टिकल एक्सपेंशन ये भी एक समस्या है। और क्या क्या सोच सकते हो, बहुत सारी चीज़ सोच सकते हो, ठीक। स्लम्स, हाँ slums area, development of slums, हर एक टाउन के देखना कि टाउन के साइड में कितने छोटे-छोटे ऐसे स्लम्स एरिया बन जाते हैं, देख करके दया आ जाएगा ना उनके पास रहने का फैसिलिटी ना कुछ है, वही गंदा सा पानी पी रहे हैं, है ना समस्या, बिल्कुल समस्या है। और क्या सोच सकते हो। अब इलीगल मीन अनऑथोराइज्ड, इलीगल या अनऑथोराइज्ड कॉलोनी, अनऑथोराइज्ड क्या बताया हूँ लास्ट के लेक्चर में भी, दिल्ली में तो एक बहुत बड़ा क्या हो जाता है, इशू ही बन जाता है, मीन्स अनऑथोराइज्ड सेटलमेंट या इलीगल सेटलमेंट्स। और एक रिपोर्ट ऐसा है कि इंडिया में जो मिलियन सिटीज है ना, मीन्स जिनकी पॉपुलेशन मोर देन 1 मिलियन है, उनका ऑलमोस्ट 1/4 पॉपुलेशन मीन्स 25% पॉपुलेशन क्या है, अनऑथोराइज सेटलमेंट में है, समझ सकते हो। अ, मतलब 1/4, चार में एक आदमी लीगल वे में वहाँ नहीं रह रहे हैं, अनऑथोराइज्ड हैं। कुछ दिन पहले देखना, हल्द्वानी एक टाउन है उत्तराखंड में, रेलवे लाइन बहुत बड़ा इशू आ रहा था, रेलवे लाइन के किनारे वो लोग बस गए और फिर कुछ प्रशासन गया और बोला कि भाई हटो, अचानक हटाने लगा, कुछ दिन का टाइम दिया। वो लोग सुप्रीम कोर्ट आए तो सुप्रीम कोर्ट कुछ दिनों के लिए रोक लगा दिया। अब देखो यहाँ सोचने वाली चीज़ है ना कि भाई आप अचानक किसी को जो 50 साल से रह रहा है, 20 साल से रह रहा है, हटाने बोलो तो गलत है, लेकिन क्या वो लोग ठीक हैं जो आकर के रेलवे के ज़मीन पे रह गए? हाँ तो बोलोगे तो प्रशासन का है, बिल्कुल प्रशासन बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मान लो 2-4 लोग कहीं नहीं गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी पे आना शुरू करते हो, उसी समय क्यों नहीं रोकते हो? अब रेलवे की ज़मीन पे एक पूरा कॉलोनी बना लिए और रेलवे वाला खाली करवाने का ऑर्डर दिया, वहाँ प्रशासन गया तो लोग बिल्कुल बैठ जाएंगे भाई, अब तो वहाँ मकान की बात है। तो ये स-, यही तो है अनऑथोराइज सेटलमेंट। इंडिया तो छोड़ो, एशिया पैसिफिक रीजन का आप ही के बुक में डेटा है कि एशिया पैसिफिक रीजन का जब देखोगे तो ऑलमोस्ट 60% क्या है, सेटलमेंट अनऑथोराइज्ड है, इलीगल है, समझ रहे हो? केवल हम ही लोग महान नहीं हैं। एशिया पैसिफिक मतलब वो रीजन जो एशिया और पैसिफिक में क्या होता है, जैसे यूएसए का कुछ पार्ट, कनाडा, चिल्ली, इंडिया में भी, सॉरी एशिया में भी जापान, यहाँ तक कि इंडिया बांग्लादेश से सब भी आ जाता है। तो बहुत सारे अनऑथोराइज सेटलमेंट डेवलप होने लगता है और ये सब समस्या है, डिफरेंट डिफरेंट प्रॉब्लम्स है और डिस्कस करते हैं। तो इन्हीं प्रॉब्लम्स को तीन कैटेगरी में आप डिवाइड कर सकते हो, आपके बुक में भी है। पहला क्या है, तो है तो डिफरेंट डिफरेंट प्रॉब्लम्स, होता क्या है तो अचानक लोग टाउन में ही आने लग जाते हैं, अर्बनाइजेशन बढ़ रहा है, बता रहा हूँ इंडिया में भी 31% हो गया है और वर्ल्ड में 53%, अभी और ज़्यादा होगा नया सेंसस आएगा तो। तो इस समस्या, इन प्रॉब्लम्स को आप थ्री कैटेगरी में कैटेगराइज कर सकते हो। फर्स्ट क्या हो जाता है, इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स। फर्स्ट क्या हो जाता है, इकोनॉमिक प्रॉब्लम। अच्छा, टाउन में भी सर इकोनॉमिक प्रॉब्लम आता है, टाउन में तो सुनते हैं सब लोग सुखी संपन्न रहते हैं भाई, तो हर एक कॉइन्स का जैसे हेड और टेल दो पार्ट होता है, तो मान लो जो अमीर लोग हैं, जो अच्छा खासा बोल सकते हो, जो वाइट कॉलर जॉब कर रहे हैं, लेकिन उनको देखो हर एक टाउन में देखना बेचारे को लेबर मंडी होता है, डेली वहाँ आकर के खड़े रहते हैं लोग। हो सकता है काम नहीं भी मिलता, मिला भी तो एक दिन का तीन चार सौ रुपया। और टाउन में जहाँ पे मान लो पानी से लेकर के सब चीज़ खरीदना हो तो स्थिति ठीक है नहीं है। तो अब देखो होता क्या है ना कि इकोनॉमिक प्रॉब्लम कैसे आता है कि देखो यहाँ से मान लो विलेज से, विलेज से सेमी स्किल्ड और नॉन स्किल्ड, सेमी स्किल्ड और अनस्किल्ड लेबर आने लगे, सेमी स्किल्ड और अनस्किल्ड या नॉन स्किल्ड उसी को बोल दोगे, आने लगेंगे लोग। कितना जॉब मिलेगा भाई? जॉब तो ऑलरेडी सेचुरेटेड है ना टाउन में भी, क्योंकि वहाँ के भी लोग जॉब कर रहे हैं, तो मिलेगा कहाँ से? तो जॉब नहीं मिलेगा। जॉब नहीं मिलेगा तो ये जो आ रहे थे, या मिलेगा भी तो कम पेज पे मिलेगा, कम वेजेज पे मिलेगा, तो इनकी situation economic point of view से क्या हो जाएगा, ख़राब होने लगेगा, ख़राब हो ही जाता है। इसीलिए देखना बहुत लोग गांव से नहीं निकलना चाहते, गांव में कम खर्चा में भी लोग चल लेते हैं। खैर आज तो नहीं चलते हैं, आज तो वहाँ भी निकम्मो बर्थडे सेलिब्रेट करेंगे, मैरिज डे सेलिब्रेट करेंगे, चाउमीन मैगी, वहाँ भी ये सब चल रहा है, तो आज तो खर्चा वहाँ भी कम नहीं है, लेकिन फिर भी टाउन के रिस्पेक्ट में अभी भी कम है। पहले देखना दादाजी या अंकल तक में बहुत लोग बाहर नहीं निकलते थे कमाने, क्योंकि चल जाता था उनकी खेती से काम। आज तो नहीं चलोगे तो पता चलेगा बीबियों भाग गई, बोले खर्चा ही नहीं जुटाते हो तो कहाँ से रहेंगे। सबसे बड़ी चीज़ ये है। दूसरी जब प्रॉब्लम्स देखोगे इस तरह से, तो दूसरी प्रॉब्लम्स इसी तरह से आ जाएगी आपकी सोशियो और कल्चरल प्रॉब्लम। क्या? सोशियो और culture, socio cultural problem. Sir ये कौन सा प्रॉब्लम्स हो गया सोशियो कल्चरल? ध्यान से सुनो, पहला प्रॉब्लम तो ये आ गया कि भाई नए जगह जाओगे तो पूरी आपकी सोसाइटी ही अलग है, कल्चर ही अलग है। तो एनोमिटी का प्रॉब्लम्स आ गया था, बता चुका हूँ ये सब माइग्रेशन वाला में। एनोमिटी का तुम एकदम बिल्कुल अलग अलग सा दिखोगे, कोई नहीं पहचान रहा है, तो तुम सोसाइटी से कट गए ना, कोई पहचान ही नहीं है तुमको। सोसाइटी से क्या मोह माया लगेगा? कोई मारे दो सौ रुपया देते हैं, चलो पर्स मार लो, मार लोगे तुम पर्स मीन्स। और दूसरा चीज़ और क्या प्रॉब्लम्स हो जाएगा, तो और प्रॉब्लम देखो यहाँ भी सेम इशू, दो क्लास होता है, एक के पास अच्छा एजुकेशन फैसिलिटी है, प्राइवेट को स्कूल अच्छा में जाएंगे, ठीक है, खाना पीना अच्छा खाएंगे। एक जो यहाँ के जो गरीब लोग हैं उनको भी क्या हो जाएगा, लैक ऑफ, तो इनके पास ना लैक ऑफ एजुकेशन, मतलब एजुकेशनल फैसिलिटी भी नहीं है, हेल्थ फैसिलिटी भी नहीं है, नहीं है ना। तभी तो अरविंद केजरीवाल जी लेकर के आए, दो बार बैक टू बैक इलेक्शन जीत गए, इस बार एमसीडी में जीत गए। वो इस इशू को देख लिए ना, कुछ करो चाहे नहीं, सरकारी स्कूल थोड़ा अच्छा बनवा दिए। और मोहल्ला क्लिनिक, परसों ही मैं गया था एग्जाम दिलवाने वाइफ का, तो देखा कि वहाँ पे मोहल्ला क्लिनिक चल रहा है, लाइन लगा हुआ है, चलो कम से कम कुछ बंद भी रहा होगा, हर चीज़ में क्रिटिसाइज नहीं करना चाहिए, कम से कम ये अच्छी तो चीज़ है। तो अब तो ये जब दे दोगे तो लोग आपको वोट देंगे ही देंगे। दो इलेक्शन जीत गए विधानसभा का, देखो पंजाब में भी अभी गवर्नमेंट बना लिए और इस बार एमसीडी में भी जीते, तो ये हो होगा क्या ना कि इनके पास हेल्थ एजुकेशन अमीर लोग तो अवेल कर पाएंगे, ये बेचारे गरीब कहाँ से प्राइवेट स्कूल जो केवल पैसा ही लूटना आजकल जान गया है, पढ़ाई लिखाई तो इन्हें जा पाएंगे, तो ये नहीं तो एजुकेटेड नहीं होंगे, हेल्थ इशू खराब होगा तो क्या हो जाएगा, क्राइम नहीं बढ़ेगा, क्रिमिनल एक्टिविटी बढ़ने लगेगा ना इसी से। बिल्कुल एजुकेटेड ही नहीं, उसको क्या मतलब है, आराम से जो कह दो, सौ दो सौ रुपया दो तो पर्स मार लेंगे, पच्चीस तीस हजार दे दो तो किसी का गला ही काट देंगे, उनको क्या फर्क पड़ता है। तो ये क्या हो जाएगा, ये सोशियो कल्चरल ये क्या हो जाएगा, प्रॉब्लम्स हो जाएगा टाउन्स का। तीसरी इसी तरह से आप प्रॉब्लम देख सकते हो, तीसरी प्रॉब्लम इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम, ये तो बिल्कुल आसान सा चीज़ है, समझ सकते हो। क्या इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम क्या है सर? अब बताया भाई सब चीज़ पॉल्यूट नहीं होने लगेगा, land pollution, water pollution, air pollution, resource क्या हो जाएगा, ख़त्म होने लगेगा ना। रिसोर्स मान लो कहीं का कुछ ही लोगों के लिए तक उसकी कैरिंग कैपेसिटी है, अचानक लोग बढ़ेंगे तो बोला जाता है ना कि तब चेन्नई का तो वाटर लेवल ही बिल्कुल जीरो चला गया, नहीं है पानी अब कहाँ से रिसोर्स डिप्लेशन। यहीं से एक इशू देखना आपके बुक में है, heat island, heat island develop होने लगा है टाउन में आजकल। सर ये क्या है? हीट मतलब टेम्परेचर हाई होना, आइलैंड मतलब द्वीप, मतलब टाउन्स में ना वहाँ की ह्यूमन एक्टिविटी के कारण जो इनके आस, मान लो ये टाउन है तो इनके आसपास का जो रूरल एरिया है, गांव है ना, इनके कंपैरिजन में इनका टेम्परेचर हाई हो जाता है, इसी को बोलते हैं हीट आइलैंड। एकदम लेमन में समझा रहा हूँ कि टाउन का कोई एरिया में मान लो आसपास के गांव के रेस्पेक्ट में टेम्परेचर हाई हो जाए तो उसे बोलेंगे हीट आइलैंड। बोलेंगे ऐसा भी होता है, बिल्कुल होता है, क्योंकि भाई जितना लोग रह रहे हैं तो पहला तो वहाँ की पेड़ पौधे काट करके घर बना लिए, तो कहाँ से टेम्परेचर बैलेंस होगा, ग्रीन हाउस इफेक्ट आएगा ही आएगा। दूसरी, लोग एक्टिविटीज करेंगे ना कुछ ना कुछ, और वहाँ पे मान लो मकान बना लिए, तो मकान बना लिए तो हीट ऑब्जर्व वो ज़्यादा कर रहा है ना, तो हीट आइलैंड डेवलप होगा ही होगा। तो ये एक नया इशूज इधर होने लगा है, क्या, हीट आइलैंड। अब एयर पोल्यूशन क्यों होगा? ऑब्वियस ही बात है, टाउन में एयर पोल्यूशन बताने की ज़रूरत है, कितने ज़्यादा व्हीकल्स चल रहे हैं, और वो भी व्हीकल्स कौन सा, जो कन्वेंशनल ईंधन को ही यूज कर रहे हैं, फ्यूल्स को, मीन्स पेट्रोल डीजल वाला मान लो यूज कर रहे हैं, तो ये तो भाई चलेगा ना, बिल्कुल तो पॉल्यूशन करेंगे। अब देखो वाटर पॉल्यूशन बताया ही बताया कि इंडस्ट्री लगेगा तो वहाँ की डस्ट पार्टिकल, डस्ट पार्टिकल्स या फिर वहाँ की जो सीवेज सिस्टम है ही नहीं यहाँ, तो तो वाटर पॉल्यूट करेगा ही। लैंड पॉल्यूशन सिमिलर रिलेटेड, आसपास की लैंड क्या हो जाएगा, जितने ज़्यादा स्लम्स मैच करेंगे तो आसपास के लैंड क्या हो जाएगा, पॉल्यूट हो जाएगा। ये तो आपका रहा तीन टाइप का प्रॉब्लम्स। और क्या क्या हो सकता है, हाँ इसमें आप देख सकते हो, बता चुका हूँ पहले, ऐसे तो बहुत बार डिस्कस कर चुका हूँ सोशियो इकोनॉमिक में कि भाई सेक्स एज पिरामिड गड़बड़ कर देता है। सेक्स एज पिरामिड इंडिया वाला बुक में पढ़ा रहा था तो पढ़ा माइग्रेशन तो बता चुका हूँ। तो सेक्स एज पिरामिड क्या होता है, गड़बड़ हो जाता है। मीन्स टाउन में मान लो गांव से उठ करके मेल लोग ज़्यादा चले आए तो ऑब्वियस सी बात है मेल का रेशियो वहाँ बढ़ जाएगा ना। और उसी तरह एज, टाउन में जॉब करने क्या हो जाते हैं, वर्किंग एज के लोग भी आएंगे, तो वर्किंग एज के लोग ही जब आएंगे तो एक डिफरेंट डिफिनिट क्लास के एज का नंबर वहाँ पे क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। सर कैसे, ये तो प्रॉब्लम्स हो गया। तीन कैटेगरी में प्रॉब्लम्स को हमने बांटा, mainly socio economic problem, economic sorry socio cultural problem, economic problem, environmental problem. Solution क्या, तो सॉल्यूशन क्या, एक तो अपना मन से आप सोच सकते हो, बहुत लोग क्या सॉल्यूशन सोचोगे, तो आपके पास सॉल्यूशन हो जाएगा कि बताया हूं कि रूरल और अर्बन लिंक है एक दूसरे से, और मेन इशू ये सब का क्या है प्रॉब्लम का, migration, influx of people from rural to urban. तो क्यों नहीं ये जो गांव वाले लोग टाउन में जा रहे हैं तो गांव में ही यदि रोजगार दे दिया जाए, यदि जॉब अपॉर्चुनिटी गांव में ही दे दो तो अर्बन रिसोर्सेज पे थोड़ी सी प्रेशर कम आएगा, कम आएगा ना। तो क्या करें इसके लिए, तो पहले तो पहला सॉल्यूशन कोई पूछे तो बोलना कि रूरल जो अनएम्प्लॉयमेंट है उसे ख़त्म करो भाई। अनएम्प्लॉयमेंट मीन्स गांव में रोजगार दो लोगों को, तभी बोला जाता है ना कि इंडिया सुपर पावर तभी बनेगा जब भारत को डेवलप करो, मीन्स गांव को डेवलप करो। टाउन में तो डेवलप फिर भी लोग हो जाते हैं, गांव को डेवलप करो तभी सुपर पावर इंडिया बनेगा। आगे क्या, तो सर इसका मतलब क्या हुआ, मीन्स रूरल जो पॉवर्टी है ना, जो लोग गरीब हैं वहाँ पे, उनको भाई थोड़ा सा क्या करो, रूरल पॉवर्टी को कम करो किसी भी कारण से। और देखना आजकल अच्छा काम भी चल रहा है, कौन सा, food processing industry. Food processing industry को क्या करो, ये तेरे बुक में नहीं है लेकिन सुन लो, फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री को क्या करो ना आप प्रमोट करो। अच्छा सर इससे हो जाए, बिल्कुल हो जाएगा। फूड प्रोसेसिंग मतलब क्या, मान लो किसी जगह पे टमाटर का खेती अच्छा हो रहा है, तो भाई वो टमाटर मान लो गांव से चल करके टाउन आते आते आधा तो सांस छोड़ दिए ना बेचारे, आधा तो <laughs> ख़त्म हो गए। तो सड़ने गलने से बचाने के लिए यदि मान लो गांव में टमाटर तीन चार गांव में यहाँ हो रहा है, यदि उसी के आसपास सॉस, टोमेटो सॉस बनाने का यदि फैक्ट्री लगा दोगे तो पहली काम तो लोकल लोगों को जो ट्रांसपोर्टेशन चार्ज टाउन में लाने का बचेगा, प्लस में दूसरा काम क्या होगा कि यहीं इन लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगा इस इंडस्ट्री में। और क्या होगा, जो बर्बाद हो जाता था सड़ गल करके, वो डायरेक्ट कंपनी में जल्दी पहुंच जाएगा। ये तो मैं केवल टमाटर का एग्जाम्पल दिया, चिप्स सोच लो, मीन्स छोटी मोटी इंडस्ट्रीज। और क्या कर सकते हो, और करो sir S M M E, S M, हाँ, small medium and, and micro M S M E, M S M E industries को क्या करो, प्रमोट कर दो। जैसे होता था ना, उसको थोड़ा जैसे कोई बीड़ी बना लिए, खैनी बना लिए, चिप्स बना ली महिलाएं, तो वो सब इंडस्ट्री को जब आप प्रमोट करोगे तो घर के लोग क्यों बाहर जाएंगे। बताया तो कि बाहर में बहुत क्राइसिस है, लोगों को लगता है टाउन में बहुत अच्छा है, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, तो नहीं जाएंगे ना। तो आप ये तो कर सकते हो, ये आप, आप सॉल्यूशन सोच सकते हो। मीन्स पहला काम है गांव ठीक करो भाई, तो टाउन में बहुत चीज़ें ऐसे ही ठीक हो जाएगा। गांव ठीक करोगे टाउन में बहुत चीज़ें अपने आप क्या हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। तो क्या कर लेना है, पहले गांव ठीक करो, रूरल पॉवर्टी को ख़त्म करो, वहाँ पे क्या हो जाएगा, क्वालिटी लिविंग, हाँ लिविंग स्टैंडर्ड भी यदि यहाँ हाई करवाओगे तो, तो पैसा से है भाई, पैसा आएगा तो लिविंग स्टैंडर्ड हाई होगा। बोला ना आजकल लोग मैगी चाउमीन खाने ही लगे हैं। देखो गाँव लेवल पे आजकल बर्थडे बर्थडे सेलिब्रेट हो रहा है, मैरिज डे सेलिब्रेट हो रहा है ना, कि अम्मा लोग जनरेटर से आना लगा देते हैं, तो ये सब कर सकते हैं। तो आज फिर से हम लोग रिवीजन कर लेते हैं। तो आज हम लोग स्टार्ट क्या किए थे, problems of urban settlement, means urban settlement में क्या क्या इशू होता है। कुछ कुछ इशू हम लोगों ने देखा है, जैसे स्लम बन गया, अनऑथोराइज्ड हो गया, वाटर का फैसिलिटी ठीक नहीं, वर्टिकल एक्सपेंशन, और इसी बेसिस पे प्रॉब्लम्स को हमने तीन कैटेगरी में डिवाइड किया। कौन कौन सा, इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स और सोशियो कल्चरल प्रॉब्लम, और तीसरा इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम। वहीं पे एक आया हीट आइलैंड, वो हमने डिस्कस किया कि आसपास के रूरल एरिया से जब किसी टाउन के टेम्परेचर बढ़ जाए, UPSC का ही पूछा हुआ क्वेश्चन एक बार, हीट आइलैंड, इसलिए ध्यान से सब लोग देखेंगे, हीट आइलैंड उसी को बोलते हैं, टेम्परेचर हाई हो जाए। और क्या मैं बोला कैसे ठीक कर सकते हो, तो भाई मेन ठीक तो करो, गांव में जो पॉवर्टी ख़त्म करो तो अपने आप ठीक हो जाएगा। बाकी एक लास्ट लेक्चर होगा कल के क्लास में, वो मैं बताऊंगा। तो आज लेक्चर को यहीं तक रखते हैं। फिर same request, please like subscribe share करते रहें, जिससे हमें मोटिवेशन।